नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम जो बरसात में जो आप लगाते हैं, बहुत सारे दोस्तों की ऐसी शिकायत रहती है कि टमाटर बहुत ज़्यादा गलता है उसमें। एक तो नर्सरी हमें जो है ज़्यादा देनी पड़ती है, और जैसे आप यहाँ पे भी देख पा रहे हो कि हमने पिछले कल ही जो प्लांटेशन की थी, तो आज आप देख पा रहे हो कि बारिश सुबह के वक्त था तो धूप थी काफ़ी अच्छी, तो जैसे कि धूप लगती है सुबह के समय तो ऐसा होता है कि पौधा जो है वो मुरझा जाता है, अपने आप ज़मीन में गिर जाता है। दो दिन ये सिलसिला कंटिन्यू रहता है। <clears throat> जैसे आप जो है नई प्लांटेशन लगाते हो तो दो दिन तक जो है वो झुकाव रहता है प्लांट में, जो है सटीक इस तरीके से खड़ा नहीं होता है। ये आपको सुबह के समय ऐसा खड़ा मिलता है पौधा, उसके बाद जो दिन में दो दिनों तक जो है ये अपने आप इस तरीके से गिर जाता है, धूप होती है तो। अगर बारिश मौसम रहता है या फिर जो है बादल ही रहते हैं तो ऐसा नहीं देखने को मिलता है। पर जो आपका जो इस तरीके से गिर जाता है दोस्तों, उसके गलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अब ये आप देख पा रहे हो कि इसमें पूरे में मिट्टी लगी हुई है, पानी पानी भी जो है वो मिट्टी वाला है। अब इसकी देखिए आप चोटी तक जो है पूरा पानी लगा हुआ है, गिर चुका है। और इस इस तरीके से लगभग जो है वो पूरे की पूरी लाइंस गिरी हुई हैं। हार्डली कोई 10 से 20 परसेंट ही ऐसे पौधे जो है खड़े हुए हैं, और पानी भी खेतों में भरा पड़ा है। पानी की निकासी तो रखी है पर फिर भी जो है खेतों में पानी रहता है, क्योंकि बारिश बरसात का मौसम है, ज़मीन पूरा पानी पी लेती है, उसके बावजूद भी जो है वो गिरता रहता है पानी। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हो कि मैक्सिमम सारे के सारे जितने भी हों झुके हुए हैं दोस्तों। अब इनका जो है गलना निश्चित है। अब जो पानी के अंदर ही रहेगा वो तो गलेगा ही गलेगा, तो इसे थोड़ा सा खड़ा करना पड़ता है, थोड़ा सपोर्ट देना पड़ता है। और साथ ही साथ इसमें बहुत ज़्यादा जो है जड़ गलन भी आती है, समस्या भी आपकी सामने आएगी। तो इसके लिए दोस्तों हमने जो इसको पहले ही जो है वो बाहर का एलिएट आता है दोस्तों आपका, जो जड़ गलन के लिए सबसे बेस्ट रहता है, उसमें हमने जो इसको इसकी जड़ों को धो के जो है प्लांटेशन यहाँ पे की हुई है, रोपाई की हुई है, जिससे कि इनके गलने के चांसेस जो हैं वो अस्सी परसेंट तक जो है कम हो जाते हैं। बस इसके बाद हमें ये करना रहता है दोस्तों कि इन सबको जो भी मिट्टी के साथ चिपके रहते हैं, इस तरीके से आप देख पा रहे हो कि ये चिपका हुआ है, इन्हें हमें छुड़वाना रहता है बारिश के बाद। इस तरीके से छुड़वा लेंगे मैक्सिमम जितने भी है ये, चाहे हाथ से छुड़वाइए या फिर आप कोई लकड़ी ले लीजिए, चलते चलते कंटिन्यू इनको छुड़वाना पड़ता है। यही एक तरीका रहता है इनको बचाने का। और दूसरा ये कि इसमें आप जो है बाविस्टीन या साफ या फिर जो एलिएट रहता है, इन तीनों में से किसी का भी आप इस पे जो है ड्रिंचिंग यानी स्प्रे कर लीजिए, पूरे तरीके से इनको धो लेना है आपने पूरे तरीके से। वही तरीका रहता है आपको इनको बचाने का, नहीं तो मैक्सिमम इसमें से जो है वो फिफ्टी परसेंट गल जाएगा। और बहुत सारे दोस्तों के साथ ऐसा होता भी है कि फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा जो है टमाटर बारिश में गल जाता है। अब ये देख लीजिए पूरी की पूरी रो यहाँ से यहाँ तक गिरी पड़ी है। अगर इसमें से जो है हार्डली दस से बीस परसेंट ही बचेगा अगर इनको हमने जो है इस तरीके से छुड़वाया नहीं मिट्टी से, और इसमें जो है ड्रिंचिंग या फिर इसमें स्प्रे भारी मात्रा में जो है स्प्रे ना की तो। देखिए मिट्टी में कितना चिपक चुका है पूरी तरीके से।
तो यही तरीका रहता है इसको बचाने का। और होता ही शुरुआत में ही, उसके बाद जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से जैसे आपकी पहली निंदाई हो जाती है दोस्तों, जितना जल्दी हो सके बरसात में लेट ना कीजिए, क्योंकि गर्मियों के मौसम में ऐसा थोड़ा लेट भी कर लो कोई दिक्कत नहीं होती है। पंद्रह से बीस दिनों में भी आप पहली निंदाई कर लो, पच्चीस दिनों से पहले पहले निंदाई कर लो। पर बरसात में ऐसा रहता है कि आप अगर पाँच से छः दिन का आपकी फसल हो जाती है और मौसम साफ़ आपको जैसे ही देखने को मिलता है, उसके बाद तुरंत आप इसमें जो है निंदाई कर लीजिए, हल्की खाद लगा लीजिए, जिससे कि आपका जो पौधा रहता है, देखिए ये लंबा पौधा है, अभी यहाँ तक जो है इसमें मिट्टी चढ़ जाएगी निंदाई में, तो ये झुकेगा नहीं, गिरेगा नहीं उसके बाद। अब ये है देखो, इतना मिट्टी से ढक जाएगा, इसमें खाद भी लगेगी तो एकदम से जो है ये बूस्ट ले लेगा, एकदम से ग्रोथ जो है इसकी फास्ट हो जाएगी और इसके गिरने के चांसेस नहीं रहते। पौधा तभी मरता है जब वो गिरेगा, ज़मीन के साथ अटैच होगा, उसमें मिट्टी लगेगी तभी पौधा मरेगा, ऐसे पौधा नहीं मरता है। या फिर उसकी जड़ों के पास जो है पानी खड़ा रहता है, उसके लिए हमने जो ऊंचाई दे दी हुई है इसमें पहले से ही, लगभग जो है वो तीन से चार इंच जो है ज़मीन से ऊंचा बनाया हुआ है, जिसमें पानी आप देख रहे हो बहुत दूर पानी रह रहा है, और अगर इसकी जड़ों के पास पानी खड़ा होता है तो ये सूख जाता है। तो इसी के साथ दोस्तों अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।